पंजाब विधानसभा चुनाव में मिली ऐतिहासिक जीत के बाद हरियाणा में भी धीरे धीरे आम आदमी पार्टी अपना कुनबा बढ़ा रही है। इस बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर ये आ रही है कि पूर्व सांसद और TMC नेता अशोक तंवर आम आदमी पार्टी में शामिल हो सकते हैं। अशोक तंवर सिरसा से पूर्व सांसद, हरियाणा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं। कुछ महीने पहले TMC में शामिल हुए अशोक तंवर में गोवा विधानसभा चुनाव में TMC प्रत्याशियों के लिए भी चुनाव प्रचार किया, लेकिन अब कयास ये लगाए जा रहे हैं कि अशोक तंवर आम आदमी पार्टी में शामिल हो सकते हैं और उन्हें हरियाणा की कमान दी जा सकती है। तो हरियाणा में आम आदमी पार्टी का जो कुनबा है लगातार बढ़ रहा है। सूत्र ये बता रहे हैं कि आम आदमी पार्टी में शामिल हो सकते हैं अशोक तंवर। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर। अशोक तंवर एक समय में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहे, कदावर नेता रहे। हरियाणा में जिस तरह से वर्चस्व की लड़ाई हुई भूपेंद्र सिंह हुड्डा और अशोक तंवर के बीच, जिसके बाद उन्होंने पार्टी छोड़ दी थी। हमारे साथ हमारे सहयोगी वरुण गोयल जुड़ चुके हैं। वरुण, एक बड़ा नाम जो कभी हरियाणा कांग्रेस का एक बड़ा चेहरा हुआ करता था, अशोक तंवर, इस्तीफा दिया, लाइमलाइट से दूर हुए, TMC में शामिल हुए। अब खबर ये आ रही है कि आम आदमी पार्टी में शामिल हो सकते हैं।
हाँ जी, देखिए बिल्कुल अशोक तंवर ने, क्योंकि वो सिरसा के सांसद रहे, हरियाणा कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, उससे पहले यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और उसके बाद जो चुनावों में लगातार हार हुई लोकसभा और विधानसभा, और उसके बाद विधानसभा में टिकटों के बंटवारे को लेकर उन्होंने जोरदार प्रदर्शन किया था सोनिया गांधी के आवास के बाहर, फिर उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी थी। तब से वो कोई ना कोई राह तलाश रहे थे। इस बीच वो तृणमूल कांग्रेस में जरूर शामिल हुए थे, लेकिन तृणमूल कांग्रेस का हरियाणा में कितना आधार है वो सभी को पता है। लेकिन अब खबर आ रही है कि ashok tanwar आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दो दिन के गुजरात दौरे पर थे। गुजरात से लौटने के बाद आज अशोक तंवर की दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात होगी, जो हमारे सूत्र बता रहे हैं, और उसके बाद उन्हें हरियाणा में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, क्योंकि हरियाणा कांग्रेस के वो अध्यक्ष रहे हैं, हरियाणा की राजनीति से वाकिफ हैं, हरियाणा की राजनीति को गहराई से समझते हैं। और दो हज़ार नौ में वो सिरसा से सांसद रहे थे, हालांकि दो हज़ार चौदह और उन्नीस का चुनाव वो हार गए थे। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए उनका छत्तीस का आंकड़ा हो गया था पार्टी में। फिलहाल ये खबर आ रही है कि आज दोपहर को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात करने के बाद वो आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं और तृणमूल कांग्रेस का दामन छोड़ सकते हैं।
चले वरुण, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस जानकारी को साझा करने के लिए। सहयोगी वरुण गोयल हमारे साथ जुड़े हुए थे, विस्तार से जानकारी दी। आम आदमी पार्टी में शामिल हो सकते हैं अशोक तंवर, सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर।